पुतर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी अधितिनाथ 554 प्रकाश पर्फ के अफसर पर लखनाओ के आशियान इलाखे में स्कृत गुर्दवारे में पहुचे यहां उन्होंने 554 प्रकाश पर्फ के अफसर पर आयोज़त कारिक्रम में भाग लिया सिएम योगी ने कहा है कि सिख धन पूजा पाट के गहन ग्यान से भरा हुआ है गुरू नानक देव जी की इस परंपरा को आगे बढ़ाया और इसे धार्मिक जागरुकता की कारिक्रमों से जोड़ा ये कारिक्रम आगे बढ़ने और परिणाम सवरुप देश और धन की रेड़ना देती है भारत के थ्यास का एक ऐसा दिवत जो हर युवा को और हर बच्चे को एक नई पेड़ना देता है गुर्गोविंद सिंग्जी महराज के चार सापजादों ने देश और धर्म की रक्सा करने के लिए जो महान बल्दान दिया उस महान बल्दान के प्रती कृत्गिपा यापित करने का दिवस है सापजादाओं के प्रती सम्मान का भाव देख्ट करने का दिवस है बीर बाल दिवस मैं धन्यबाद हूँगा अपने लखनों के सिक्व बंदों को जिन्होंने दो हजार बीश से इस बात के लिए लगातार प्रियास किया कि भारत के इत्यास कि उन स्ट्वण अक्सरों में लिखे जाने वाले बीर साहपजादों के बैजदान को क्यों बिस्मित कर दिया गया और उन्हें सम्मान देने के लिए जिस दिवस को बाल दिवस के रूप में बीर बाल दिवस के रूप में सम्मान दिया जाना चाहिए उसे बीर बाज़ दिवस का सम्मान देकर के लोग उसको बिस्मित कर गए और बाज़ दिवस के रूप में कुछ और ही घटनाओं को जोडने का प्रयास किया जाने लग गया लेकिन हम सवाभारी हैं प्रभान मंत्री मोदी जी के जिनकी प्रेणा से जिनके आदेश से गतवर से गुरु गोविंद सिंग्जी महराज के दोनों छोटे सापजादों बाबा जोराबर सिंग बाबा फदेश सिंग के बैलबान दिवस को बीर बाब दिवस के रूप में मानिता मिली और आज हम सब यहाँ पर मुख्यमंत्री आवास में एक बार फिर से पांच में इस समारों के अउसर पर एकत्र हो करके इस महान गुरु परंपरा के प्रती अपनी सरधा को देख्ट करने के लिए करतकिता को देख्ट करने के लिए हम पर एकत्र हुए हैं बेरो रिपोर्ट टीम टॉप स्टोरी नियूज